नमस्कार दोस्तों, आज से लगभग 75 दिन के बाद bpsc 70वीं का पीटी है। सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, क्या ये संभव है 75 दिन में तैयारी कर पाना? अगर मुझसे बिल्कुल ऑनेस्ट जवाब आप चाहिएगा तो मैं कहूँगा आसान नहीं है, लेकिन असंभव भी नहीं है। समझिएगा अंतर दोनों में। आसान का मतलब क्या होता है, आपके पास एक साल का समय है, 365 दिन है, आप आराम से पढ़ रहे हैं, सो रहे हैं, डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, 3-4 दिन शादी ब्याह भी अटेंड करने चले जा रहे हैं, डीमोटिवेट भी हो जा रहे हैं 2-3 दिन, फिर वापस ट्रैक पे आ रहे हैं, फिर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आराम आराम से चलता रहता है। लेकिन इस 75 दिन में आपके पास कोई जगह नहीं बनती है कि आप डिस्ट्रैक्ट हो जाएं, डीमोटिवेट हो जाएं, शादी ब्याह अटेंड करने चले जाएं, दिवाली छठ का पर्व मनाने के लिए समय उसमें आप दें, नहीं दे सकते हैं। अगर आप तैयार हैं कि इस 75 दिन को मैं 75 दिन की तरह इस्तेमाल करूंगा, एक एक दिन को मैं जितना हो सके उतना निचोड़ के समय निकालूंगा, तो आप जरूर कर सकते हैं। बस आपको उतनी मेहनत करनी पड़ेगी। SRS Classes द्वारा एक बैच लाया जा रहा है, इसका मोक्ष बैच नाम रखा गया है कि ये बैच हो सकता है कि आपको मोक्ष दिला दे। मोक्ष का मतलब क्या होता है कि जो भी हमारे ऊपर परेशानियां हैं, टेंशन है, क्योंकि मैं फिलॉसफी, मेरा ऑप्शनल फिलॉसफी था, ऐसे मैं इंजीनियर हूँ लेकिन मेरा ऑप्शनल फिलॉसफी था, तो फिलॉसफी मैंने ये चीज़ समझा कि अगर आपके ऊपर कोई भी कर्ज है, कुछ उधार है, तो अगर उसको कंप्लीट हो जाता है तो आपको मोक्ष मिल जाता है। आप उस मोक्ष को प्राप्त करने के लिए बहुत कुछ इंसान करता है। तो जैसे मेरे जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानियां थी, जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन मुझे लगा कि मुझे मोक्ष मिल गया, तो मैं इसीलिए इसको मोक्ष बैच के के नाम से जाना जा रहा है। मोक्ष का मतलब बहुत बड़ा होता है। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि कछुआ खरगोश की कहानी हम सब ने सुनी है। उसमें कछुआ तेज़ दौड़ता है कि खरगोश तेज़ दौड़ता है, सबको पता है कि खरगोश बहुत तेज़ दौड़ता है और कछुआ बहुत धीरे दौड़ता है, लेकिन फिर भी कछुए ने हिम्मत तो किया, कछुए ने हिम्मत तो किया कि मैं इस खरगोश से रेस लगाऊं। वो जो अगर आप हिम्मत जब एक बार कर लेते हैं ना, तो चीज़ें बदल जाती हैं, चीज़ें पलट जाती हैं, चमत्कार हो जाता है। तो एक बार हिम्मत कीजिए, इस 75 दिन में कमर कस लीजिए कि मुझे कैसे भी इस 75 दिन में जितनी मेहनत हो, हो सके उतनी मेहनत करना हो, और फिर देखिए कैसे आपको सफलता मिलती है। बहुत फेमस लाइन है कि इतनी शिद्दत से तुम्हें पाने की कोशिश की है कि हर जर्रे ने तुमसे मिलाने की साजिश की है। एक बार इतनी शिद्दत से आप कोशिश तो कीजिए, कैसे नहीं हो सकता है, कैसे नहीं होगा, ये मैं अक्सर सबसे बोलता हूं। बस मेहनत कीजिए, कोई सफलता का शॉर्टकट नहीं है। इस 75 दिन को आप 24 घंटे से गुना कर दीजिए, उतना समय आपके पास है। हर एक घंटे का आपसे अपने आप से हिसाब रखिए कि मैं हर एक घंटे का हिसाब रखूंगा, एक मिनट भी बर्बाद नहीं करूंगा मैं अगले 75 दिन में। देखिए सफलता कैसे नहीं मिलती है। अब चलते हैं कुछ पैटर्न पे बात कर लेते हैं कि क्या एग्जाम का पैटर्न है।
और किस तरीके से हमें तैयारी करना है अगले 75 दिन में। तो देखिए ये bpsc का कट ऑफ है। सबसे पहले कट ऑफ को देख लीजिए। जनरल का जो कट ऑफ है ये पिछला जो bpsc हुआ है उसमें ये 91 है, जो कि 150 नंबर में से है, ठीक है, 91 150 में से है। 68 का भी 91 था, उसके पहले 113 था। क्यों? क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं था यहाँ पे और पेपर थोड़ा आसान आया था। तो आपको लगभग पंचानवे से 100 नंबर का टारगेट रखना है आउट ऑफ डेढ़ सौ, ठीक है। थोड़ा सा सिलेबस पे ध्यान दे देते हैं और कैसे कैसे क्वेश्चन आता है उस पर ध्यान देते हैं। हिस्ट्री से एवरेज आपको 30 क्वेश्चन आता है, ज्योग्राफी से एवरेज आपको 15 क्वेश्चन आता है, पॉलिटी से एवरेज आपको 10 से 12 क्वेश्चन आता है, इकोनॉमिक्स से 10 से 12 क्वेश्चन का इकोनॉमिक्स है, साइंस का 30 का एवरेज है, बिहार स्पेशल का आपका लगभग 25 का एवरेज है, करंट अफेयर्स का 30 का एवरेज है और गणित से 10 नंबर फिक्स्ड है, ठीक है। ये एवरेज मैंने बताया कि इतने क्वेश्चन आते हैं। तो जो सबसे ज़्यादा फोकस करने वाला बात है अगर सिलेक्शन लेना है तो हिस्ट्री आपको बहुत पढ़ना है, 30 नंबर आता है, अच्छा परसेंटेज है, इसमें समय दे सकते हैं। लेकिन जो ट्रिकी है सामान्य विज्ञान है, बिहार स्पेशल है, करंट अफेयर्स है और गणित है। ये जो नीचे के चार हैं आपके नंबर तीस तीस साठ, साठ दस सत्तर, सत्तर बीस पंचानवे, ये टोटल पंचानवे नंबर का जो परसेंटेज है ये कम मेहनत में आप पा सकते हैं। देखिए विज्ञान से बहुत सारे लोग डर जाते हैं। विज्ञान में आपको पूरा विज्ञान में पीएचडी नहीं करना है, पूरा जो साइंस का जो आपका पोर्शन है, इतना बड़ा साइंस का पोर्शन है, तो सवाल जो आते हैं बस यहीं से आते हैं और इसी पोर्शन को आपको पढ़ना है। 95% सवाल यहाँ से आते हैं और 5% सवाल यहाँ से बनते हैं। तो हम पूरा क्यों पढ़ेंगे जब हमारे पास समय कम बचा है, तो हम ये इसी को पढ़ेंगे। वैसे ही आप देखिएगा हिस्ट्री में, हिस्ट्री में 30 क्वेश्चन के लिए आपको पूरा का पूरा आपको एंशियंट है, मेडिएवल है, मॉडर्न है, ये पूरा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। मॉडर्न में जो मोस्टली क्वेश्चन आते हैं वो आपको आते हैं जो हमारा ये समझ लीजिए कि 1885 से आपको कुछ क्वेश्चन बनते हैं, फिर 1905 के बाद से आपका क्वेश्चन बनना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सब, जहां तक बिहार स्पेशल की बात है, बिहार स्पेशल आप आसानी से कर सकते हैं, कम मेहनत में ज़्यादा नंबर ला सकते हैं। गणित, गणित के भी क्वेश्चन लगभग जो है उसमें पाँच प्लस पाँच का एक एवरेज बता रहा हूँ, पांच मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं, पांच रीजनिंग के क्वेश्चन होते हैं। रीजनिंग के क्वेश्चन बहुत आसान तरीके के होते हैं, थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा तो आपका बन जाएगा। तो ये फिर ये हिस्ट्री का हर सब्जेक्ट का एनालिसिस किया हुआ है कि ऐसे हिस्ट्री में यूरोपीय कंपनी का आगमन से एक क्वेश्चन था, ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म से तीन क्वेश्चन था, जनजातीय किसान आंदोलन से एक क्वेश्चन था, क्रांतिकारी अठारह सत्तावन क्रांति से एक क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से तीन क्वेश्चन है, गवर्नर जनरल से चार क्वेश्चन है, कांग्रेस अधिवेशन से एक। तो ये पूरा एनालिसिस किया गया है। तो SRS Classes ने इस पर मेहनत किया है, पूरा एनालिसिस करके एक ट्रेंड बनाया है कि कम मेहनत में कम समय में कैसे हम लोग उस तक आ सकते हैं। आगे मेंस का है, मेंस पे हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। तो 150 नंबर का पेपर होने वाला है, निगेटिव मार्किंग होने वाला है और निगेटिव मार्किंग के साथ साथ आपको जो चीज़ें ध्यान देनी है वो है कि हमें पेपर को कैसे हम मैक्सिमम अटेम्प्ट कर सकें मिनिमम में, ठीक है। ये मैं फिर से बता रहा हूँ कि इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, ये आपको पूरा सिलेबस एक नज़र से गुजारना ही पड़ेगा, लेकिन क्या इंपॉर्टेंट है आप उस पर ध्यान दे सकते हैं और उसमें से आप मैक्सिमम जो मिनिमम एफर्ट है, जो 75 दिन का हमारा एफर्ट है, उस पर आप अचीव कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये SRS Classes द्वारा एक मोक्ष बैच स्टार्ट किया जा रहा है। मोक्ष बैच मैंने पहले ही बताया था कि मोक्ष इसलिए है कि हो सकता है कि आपके संघर्ष से आपको मोक्ष मिले। इसमें डेली मेंटरशिप क्लास होगी, कैसे आपको तैयारी करना है, डेली होमवर्क दिया जाएगा कि ये ये चीज़ आपको कंप्लीट करना है। उसके बाद कंप्लीट कोर्स पढ़ाया जाएगा लाइव क्लासेज में, जिसको कि बाद में रिकॉर्डेड भी आप देख सकते हैं। वीकली टेस्ट होगा टॉपिक वाइज और कंप्लीट सिलेबस का, और इसमें टोटल में दस हज़ार एमसीक्यू का प्रैक्टिस सेट है वो आपको उपलब्ध कराया जाएगा, जिसको कि आप डेली उसमें से टारगेट बना के आप कंप्लीट करेंगे 500 क्वेश्चन, ठीक है। 500 क्वेश्चन करके एक फॉर्मेट बना के बना के दिया जाएगा, जिसमें आपको डेट खुद से डालना होगा और यहाँ 500 क्वेश्चन में आप, आपने अचीव किया कि नहीं किया उस पर टिक लगाना होगा। अगर आपने उस 500 क्वेश्चन को डेली करते जा रहे हैं तो समझ लीजिए आप सफलता के नज़दीक पहुंचते जा रहे हैं। मैं लास्ट में कुछ बातें बस ये ऐड करना चाहूँगा कि सफलता के लिए आपको सिर्फ एक चीज़ पे फोकस करना है, वो है मेहनत। अगर आप मेहनत करने को तैयार हैं तो आप सफल हो जाएंगे, अगर आप मेहनत करने को तैयार नहीं हैं इस 75 दिन में तो आप कहीं से भी सफल नहीं हो पाएंगे। तो अगर आप अपने मुट्ठी जो नहीं होता है कि हिम्मत करने को तैयार हैं, उस कछुए की तरह हिम्मत करने को तैयार हैं कि चाहे कुछ भी परिस्थिति हो, मैं चुनाव मतलब मेरा सिलेक्शन होगा, मेरा कौन मुझे रोकेगा, अगर वो स्पिरिट आपके अंदर आ जाती है तो आप जरूर जरूर सफल हो सकते हैं, क्योंकि असंभव कुछ भी नहीं है इस पृथ्वी पे, इस ब्रह्मांड में असंभव कुछ भी नहीं है। जो एक बार ठान लिया सो ठान लिया। एक बार खुद पे भरोसा करके देखिए, देखिए क्या होता है। या तो सेल्फ स्टडी कीजिए या किसी भी कोर्स से अगर आप जुड़ना चाहते हैं, जुड़ के मेहनत कीजिए, खुद आपको मेहनत करना है और सफलता जरूर करिए। जाते जाते एक लास्ट लाइन कहना चाहूँगा कि सभी को छोड़ कर, सभी को छोड़कर खुद पे भरोसा कर लिया मैंने, वो मैं जो मुझ में मरने को था उसे जिंदा कर लिया मैंने। तो सभी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है और जो नंबर है इस पे आप बात करके कर सकते हैं। चलिए, धन्यवाद।